हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है वी डबल आई सी में और मैं अमित कुमार सोनी हार्दिक हार्दिक अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, आज की जो न्यूज़ है, आज की जो चर्चा है, वो है मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग से संबंधित। सभी लोगों के लिए काफ़ी प्रोत्साहित करने वाली, उत्साहित करने वाली खबर है कि आगामी आने वाली परीक्षाओं की पूरी डिटेल और पूरा notification मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने जारी कर दिया है और साथ में ही उनकी डेट्स भी दी गई है। तो दोस्तों, निराश होने की ज़रूरत नहीं है। शिक्षक भर्ती में चयनित अभ्यर्थी जो हैं वो भी इसकी तैयारी चाहें तो कर सकते हैं और वर्ग तीन की तैयारी करने वाले भी एमपीपीएससी की तैयारी अपनी कंटिन्यू जारी रख सकते हैं। तो दोस्तों, इसी के संबंध में एक न्यूज़ है, वो मैं आप लोगों को बताऊंगा, लेकिन मैं notification के बारे में बात करूं और बहुत बड़ी खुशखबरी की बात करूं तो उससे पहले हम थोड़ा सा विचार कर लें कि आखिर मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग में जो भी एग्जाम हुए थे 2019 में, 2020 में, उनको आखिर क्यों रोक दिया गया था। तो दोस्तों, उसका कारण था आरक्षण। आरक्षण जो है 100% से ऊपर निकल गया था और जिसके संबंध में हाई कोर्ट में याचिका लगाई गई थी, लेकिन अभी हाल ही में निर्णय दिया है कोर्ट ने कि जो भी याचिका हैं केवल उन्हीं पर विचार किया जाएगा, वो भी प्रीलिम्स के लिए, क्योंकि वहां पर काफी अनियमितता देखने को मिली थी। लेकिन पीएससी की आगामी भर्ती पर किसी भी प्रकार की रोक नहीं लगाई जाएगी। और उसके बाद में एक notification जारी करके एमपीपीएससी ने, गवर्नमेंट ने बिल्कुल क्लियर कर दिया कि अब जो है आगामी आने वाली पीएससी परीक्षाओं की भर्ती की प्रक्रिया को आगे बढ़ाया जाएगा। तो चलिए दोस्तों, इसी के संबंध में बात करते हैं। आप देख सकते हैं मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग राज्य सेवा परीक्षा के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू हो चुकी है। दोस्तों, पत्रिका न्यूज नेटवर्क के सोर्सेस से ये न्यूज है, तो आप लोग देख सकते हैं कि मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने राज्य सेवा और राज्य वन सेवा, दोस्तों दो प्रकार की परीक्षाएं हैं, है ना, एक तो एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस है और दूसरी होती है फॉरेस्ट सर्विस के लिए आवेदन की प्रक्रिया शुरू कर दी है। इच्छुक उम्मीदवार जो भी हैं वो जो उसकी वेबसाइट है M P P S C dot nic dot in और M P P S C dot com पर जाकर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। अंतिम तिथि 10 फरवरी है। प्रारंभिक परीक्षा का आयोजन 11 अप्रैल 2021 को किया जाएगा। राज्य सेवा परीक्षा के 235 और राज्य वन सेवा परीक्षा के 111 पदों को भरा जाएगा। चलिए दोस्तों, ये तो हुई पदों की संख्या, इनमें भी बढ़ने की संभावना हो सकती है, ये पद बढ़ जाते हैं, हम बाद में भी देखते हैं notification के माध्यम से इनको बढ़ा दिया जाता है। शैक्षणिक योग्यता की बात करें तो किसी भी विषय से स्नातक उत्तीर्ण युवा इसमें आवेदन करने के पात्र हैं।
आयु सीमा, उम्मीदवार की आयु 21 वर्ष से 40 वर्ष के बीच होना चाहिए और जो भी आपका रिजर्वेशन रहेगा उसके आधार पर वो अलग बात होगी। दोस्तों, अब बात कर लें एडमिट कार्ड्स की। तो अभ्यर्थियों को परीक्षा शहर की जानकारी एसएमएस के जरिए परीक्षा तिथि से 10 दिन पहले दे दी जाएगी। एडमिट कार्ड 6 अप्रैल से 10 अप्रैल के बीच वेबसाइट पर जाकर डाउनलोड किए जा सकेंगे। आगे है चयन प्रक्रिया। तो उम्मीदवारों का चयन परीक्षा और साक्षात्कार के आधार पर होगा। सबसे पहले प्रारंभिक परीक्षा आयोजित होगी। इसमें सफल अभ्यर्थियों को मुख्य परीक्षा के लिए बुलाया जाएगा। मुख्य परीक्षा में सफल अभ्यर्थियों को इंटरव्यू के लिए बुलाया जाएगा। अब दोस्तों, कुछ महत्वपूर्ण डेट्स हैं, तारीखें हैं, वो भी आप देख लें कि ऑनलाइन आवेदन की अंतिम तिथि है 10 फरवरी, फीस भुगतान की अंतिम तिथि है 10 फरवरी, प्रारंभिक परीक्षा 11 अप्रैल 2021 और एडमिट कार्ड 6 अप्रैल 2021 को। तो दोस्तों, ये एक बहुत ही खुशखबरी है सभी लोगों के लिए जिनने तैयारी की है उनके लिए भी और जो आगामी तैयारी करने वाले हैं उनके लिए भी। दोस्तों, अब एक बात और इसमें बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि जो परीक्षाएं पहले नहीं हो पाई थी उनको भी इस एमपीपीएससी में शामिल कर लिया है। तो आइए वो न्यूज़ क्या है वो भी हम देख लेते हैं। देखिए दोस्तों, आप देख सकते हैं कि तीन साल की परीक्षाएं होंगी और तारीखें जल्दी तय की जाएंगी। इसके लिए एक भी परीक्षा तय माह से आगे ना बढ़े, इसके लिए बन रहा है अलग प्लान। तो लोक सेवा आयोग की पहली बार तीन साल की परीक्षाएं एक साथ आयोजित की जाएंगी। इसका प्लान तैयार कर लिया गया है और जल्द ही सारी परीक्षाओं की तारीख भी घोषित की जाएंगी। प्रयास ये है कि इसी साल के अंत तक 2019 और 2020 की सभी लंबित परीक्षाएं 2021 के अंत तक हो जाएं। तो अब दोस्तों देख लेते हैं कि वह कौन-कौन सी परीक्षाएं हैं जो कि होना है। तो राज्य सेवा मुख्य परीक्षा 2019 मार्च में होगी, जबकि रिजल्ट जून में आएगा। वन सेवा मुख्य परीक्षा 2019 इसी साल मार्च में होगी, रिजल्ट मार्च में आएगा। राज्य सेवा प्रारंभ प्री परीक्षा प्रारंभिक परीक्षा 2020 11 अप्रैल को होगी, जैसा मैंने आप लोगों को पहले बताया, रिजल्ट मई में आएगा। इसी की मुख्य परीक्षाएं अगस्त में होंगी, जिसका रिजल्ट अक्टूबर तक आएगा। वन सेवा परीक्षा 2020 11 अप्रैल को होगी तथा रिजल्ट मई में आएगा। इसी की मुख्य परीक्षा जुलाई में होगी और रिजल्ट जुलाई में ही आ जाएगा। राज्य सेवा और वन सेवा प्री परीक्षा 2021 अगस्त में होगी और रिजल्ट सितंबर में आएगा। दोस्तों, इसके अलावा भी कुछ छोटी-छोटी एग्जाम्स हैं, वो भी मैं आप लोगों को बता देता हूं। देखिए दोस्तों, स्टेट इंजीनियरिंग सर्विस एग्जाम 2020 13 जून को होगा, रिजल्ट जून में ही आ जाएगा। असिस्टेंट डायरेक्टर एग्रीकल्चर परीक्षा 2019 फरवरी में होगी, रिजल्ट भी इसी माह आएगा।
डेंटिस्ट भर्ती परीक्षा 2019 जून में होगी तथा रिजल्ट भी इसी माह में आ जाएगा और मेडिकल ऑफिसर का एग्जाम के डायरेक्ट इंटरव्यू इसी माह होंगे। तो दोस्तों, ये जो परीक्षाएं हैं तीन वर्ष से जो लंबित थी वो जो है 2021 में इनको कंप्लीट करने की योजना बनाई जा रही है और शीघ्र ही निश्चित तारीखें इनकी घोषित की जाएंगी और इसके ऊपर प्लान तैयार किया जाएगा। तो दोस्तों, ये आप लोगों के बहुत ही बड़ी खुशखबरी है और इसके पहले हो सकता है कि जो शिक्षक भर्ती में चयनित अभ्यर्थी हैं उनको भी ज्वाइनिंग मिल जाए और पद भी संभावित हैं कि बढ़ कर के आ जाएं। उसके बाद में अतिथि शिक्षकों का जो भी निर्णय होगा वो हाईकोर्ट ने जवाब मांगा है उसका, तो उसके बारे में बाद में हम चर्चा करेंगे। तो दोस्तों, ये एमपीपीएससी से रिलेटेड बहुत ही अच्छी खुशखबरी थी सभी लोगों के लिए। तो सभी लोग अपनी तैयारी जारी रखें। Best of luck. वीडियो को अधिक से अधिक शेयर कर दें और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। शेयर करें, लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।